नमस्कार, आज के वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज बात करेंगे कि गृह प्रवेश कौन से महीना में करना चाहिए और कौन से महीना में नहीं करना चाहिए, यानी गृह प्रवेश के लिए कौन सा महीना शुभ है और कौन सा महीना अशुभ होता है। गृह प्रवेश दो प्रकार के होते हैं, एक नूतन गृह प्रवेश और दूसरा जीर्णादि गृह प्रवेश। नूतन गृह प्रवेश यानी आप किसी जमीन को खरीदे हैं और वहाँ नींव से प्रारंभ करके अपने मकान को बनाए और उस मकान में आप गृह प्रवेश कर रहे हैं, तो ये नूतन गृह प्रवेश हुआ, यानी नए मकान में गृह प्रवेश करना। दूसरा होता है जीर्णादि गृह प्रवेश। जीर्णादि गृह प्रवेश का अर्थ हुआ पुराने घर में प्रवेश करना। कई लोग हैं जो किसी परिस्थिति बस अपने मकान को, जिस मकान में वो रह रहे हैं उस मकान को बेच देते हैं और ऐसे मकान को अगर आप खरीदते हैं तो उस मकान में जाने के लिए भी आपको प्रवेश का पूजन कराना पड़ता है। तो ऐसे पूजन को कहा जाता है जीर्णादि गृह प्रवेश, यानी पुराने घर में प्रवेश करना। शास्त्र में इन दोनों के लिए अलग-अलग महीना का विचार किया गया है कि कौन से महीना में नए घर में प्रवेश करना चाहिए और कौन से महीना में पुराने घर में प्रवेश करना चाहिए। नए घर में प्रवेश करने का जो मुहूर्त रहता है उसमें आप पुराने घर में भी प्रवेश कर सकते हैं, परंतु जीर्णादि यानी पुराने घर में प्रवेश का जो मुहूर्त बताया गया है उसमें नए घर में प्रवेश करना वर्जित कहा गया है। नए घर में प्रवेश करने के लिए जो सबसे उत्तम महीना बताया गया है वो है माघ, फाल्गुन, वैशाख और ज्येष्ठ मास। इस महीना में नूतन गृह प्रवेश करना चाहिए। गृह प्रवेश के लिए जो महीना बताया गया है उन सभी महीनों का अलग-अलग फल बताया गया है। माघ में गृह प्रवेश का फल बताया गया है कि धन की प्राप्ति होती है। फाल्गुन में पुत्र और धन की प्राप्ति, यानी इस महीना में फाल्गुन मास में गृह प्रवेश के लिए बताया गया है कि पुत्र लाभ और धन लाभ। वैशाख मास में धन धान्य की वृद्धि और ज्येष्ठ मास में पशु लाभ एवं पुत्र लाभ। इन चार महीनों का अलग-अलग फल बताया गया है। कई लोगों का ये कहना है कि गृह प्रवेश के बाद होली का त्योहार नहीं आना चाहिए, जो सर्वथा गलत है। इसका कहीं भी शास्त्र में कोई प्रमाण नहीं है। हाँ, होली से पहले गृह प्रवेश नहीं करना चाहिए, यानी जो होलाष्टक लगता है, आठ दिन का होलाष्टक रहता है, उन आठ दिनों में गृह प्रवेश नहीं करना चाहिए। परंतु ऐसा कहीं भी शास्त्र प्रमाण नहीं है कि गृह प्रवेश के बाद होली का त्योहार नहीं आना चाहिए। मकर संक्रांति के बाद सूर्य उत्तरायण होते हैं। सूर्य जब उत्तरायण हो तो इन समयों में किसी भी प्रकार का मुहूर्त करना वो विशेष शुभ बताया गया है। दूसरा जो पुराने घर में प्रवेश करने के लिए शुभ महीना बताया गया है वो है श्रावण, कार्तिक और मार्गशीर्ष, यानी अगहन महीना। इन महीनों में गृह प्रवेश का मध्यम फल बताया गया। इस महीना में पुराने घर में प्रवेश करना चाहिए।
चैत्र, आषाढ़, भादो, आश्विन, पौष मास में गृह प्रवेश वर्जित बताया गया, नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में कुछ अबूझ मुहूर्त का भी वर्णन किया गया है, जो एक प्रकार से सिद्ध मुहूर्त है। किसी विशेष परिस्थिति में इस मुहूर्त में भी आप गृह प्रवेश कर सकते हैं, परंतु शास्त्र का अनुकरण करें और शास्त्र में जो महीना बताया गया उस महीना में ही गृह प्रवेश करें। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।